हेलो फ्रेंट स्वागत आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल विकास 3.1 टैक में तो फ्रेंट्स बोनेटाइजेशन को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है और चाहे आपका चैनल मोनेटाइज हो या चाहे आपका चैनल मोनेटाइज ना हो तब भी आपको इस अपडेट को जानना बहुत ज़ादा जरूरी है क्योंकि इसके बाद आपके चैनल के उपर एड्स चलनी बंद हो जाएंगी तो वो कौन सी एड्स हैं जो आपके चैनल पर चलनी बंद हो जाएंगी इस अपडेट के बाद ये क्या सारा अपडेट है वो सब जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही जादा इंफोर्मेटिव है इसलिए वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्कीप नहीं करना पूरा सुरू से लेकर लास तक देखना है तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल के उपर विजिट किया है तो पीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन पेल को ओन करके उसे ओल पे सेट कर लें जिससे आपको मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स इस अपडेट को समझाने के लिए मैं आपको अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे ले आया हूँ और यहां पे मैंने अपनी एक वीडियो ओपन की हुई है तो आप देख सकते हैं जैसे यहां पे monetization जो second option है इस monetization पे मैं किलिक करता हूँ और इसे यहां पे जैसे ही मैं on करता हूँ तो यहां पे मेरे सामने काफी सारी ads आ जाती हैं जो on है अभी stamp देख सकते हैं आप टिक लगा हूँ है सबने इसमें सबसे उपर है display ad यह तो youtube automatic लगा देता है उसके बाद है यह overlay ad sponsor cards, skippable video ads, non skippable video ads इनको हम on off कर सकते हैं तो अब जो update है वो यह है कि 6 April 2023 से आपकी जो overlay ads है जो यह second number पर overlay ads है यह वली ads आनी अब बंद हो जाएंगी overlay ads वो होती है जो आपकी वीडियो के नीचे आती है जैसे banner के रूप में आपकी वीडियो के नीचे आती है जैसे आपको इसमें दिख रहा होगा नुकसान है और जिनका चैनल अभी monetize नहीं है उनको तो कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन जब उनका चैनल monetize होगा तो उनकी भी earning down ही रहेगी थोड़ी क्योंकि overlay ads उस पे नहीं चलेंगी बाकी की ads आपकी as it is continue रहेंगी तो friends मुझे comment करके जरूर बताइएगा कि आपको ये update कैसा लगा अच्छा लगा या बुरा लगा और अगर आपको वीडियो से related कोई question है कोई query है तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो से like और share जरूर करें thank you